Hello YouTube, welcome to OTAKU Vibes. आज हम लोग बात करने वाले हैं top 15 best anime shows based on sports. जो लोग स्पोर्ट्स लवर है उन लोगों के लिए ये ANIME शोज देखना बनता है बॉस। तो शुरू करते हैं आज की लिस्ट।
वाइब है, थोड़ा सा साइड है, छोरे सब हार्ड, इसलिए तो हाइप है, हाइप है।
तो देखो फ्रेंड्स, ANIME होते हैं जापान में, तो ये सारे के सारे एनिमेटेड शो वो शोज है जो जापान में जो स्पोर्ट्स चलते हैं उनके ऊपर बेसिस। तो आपको एक तरह से हिंट मिल जाएंगे कि जापान में कौन कौन से स्पोर्ट को ज़्यादा वैल्यू दिया जाता है। तो पहला स्पोर्ट है स्विमिंग। अब स्विमिंग से रिगार्डिंग मैं आपको ANIME शो रिकमेंड करना चाहता हूँ, उसका नाम है फ्री इवातोबी स्विम क्लब। यह ANIME 2013 में आया था। इस ANIME के 3 सीजन है और 37 से भी ज़्यादा इसके आपको एपिसोड देखने को मिलेंगे। इस ANIME शो के ऊपर एनिमेटेड 5 मूवीज भी निकल चुकी है। इस शो का एनिमेशन बहुत ज़बरदस्त है और इसकी Background music ही बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। अब चलते हैं सेकंड स्पोर्ट की ओर, जो है बॉक्सिंग। और बॉक्सिंग स्पोर्ट से रिगार्डिंग मैं आपको ANIME रिकमेंड करना चाहता हूँ हाजिमे नो इप्पो। यह ANIME शो 2000 में आया था। इस ANIME के टोटल 3 सीजन है और 125 से भी ज़्यादा आपको इसके एपिसोड देखने को मिलेंगे। यह ANIME पूरा का पूरा बॉक्सिंग वर्ल्ड के ऊपर बेस्ड है। इसके कैरेक्टर बहुत ज़्यादा कलरफुल है और सपोर्टिंग कैरेक्टर तो और भी अच्छे हैं। हाजिमे नो इप्पो की जो MANGA है, इसने 15th Kodansha MANGA award में जो शोनन कैटेगरी होती है वो जीता है। अब थर्ड स्पोर्ट है मैराथन, रिले मैराथन। तो मैराथन से रिगार्डिंग मैं आपको ANIME शो रिकमेंड करना चाहता हूँ रन विद the wind. यह ANIME शो 2018 में आया था। इसके सिर्फ 23 एपिसोड है। पेट पालने के लिए खाना चोरी करके भागने वाला जो लड़का होता है वो कैसे नेशनल मैराथन में पार्टिसिपेट करता है, उसके ऊपर बेस्ट ये स्टोरी है। तो आप देखिए, आपको बहुत ज़्यादा इंटरटेनिंग लगेंगे और बहुत छोटा सा है, सिर्फ 13 एपिसोड का है, तो आपको देखना तो बनता है। अब चलते हैं फोर्थ स्पोर्ट के ऊपर, जो है साइकिलिंग। जो साइकिल की रेसेस होती है उसके ऊपर बेस्ट ये ANIME शो आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो साइकिलिंग स्पोर्ट के ऊपर मैं आपको ANIME शो रिकमेंड करना चाहता हूँ ओवरड्राइव। यह एनिमेटेड शो 2007 में रिलीज हुआ था। ज़्यादा बड़ा नहीं है, सिर्फ 26 एपिसोड है, तो आपको लगेगा नहीं कि ये बहुत ज़्यादा लेंथी हो रहा है। ये शो है मिकोतो शिनोजाकी के ऊपर, जिसका एक सपना होता है टूर दे फ्रांस चैंपियन बनने का। तो ये स्टोरी वैसी है कि उसको साइकिलिंग में कैसे इंटरेस्ट आता है, वो कैसे अपने आप को ट्रेनिंग करता है, उसके क्या मोटिवेशन है उसके ऊपर। अब फिफ्थ स्पोर्ट है बेसबॉल। ये बेसबॉल की कैटेगरी में आपको मैं 2 शो रिकमेंड करना चाहता हूँ। पहला वन आउट और सेकंड एस ऑफ डायमंड। तो चलो पहले बात करते हैं वन आउट के बारे में। ये ANIME 2008 में आया था। इसके टोटल 25 एपिसोड है। अब सोचो, अगर आप बॉलिंग कर रहे हो, बेसबॉल के टर्म में उसको पिचिंग कहते हैं। आपने अगर पिचिंग की है और आगे का बंदा आउट हो गया और आपको उसके बदले मिल रहे 50 लाख रुपए, बहुत बड़ी बात है ना। लेकिन अगर आगे वाले बंदे ने आपके बॉल पे हिट करके उसके ऊपर कम से कम एक भी रन लिया तो उसके बदले में आपको देने पड़ेंगे 5 करोड़ रुपए।
थोड़ा सा बुलशिट लगता है ना, ये स्टोरी में ऐसे ही दिखाया गया है वन आउट में। तो एक बार जाके चेक कर लो, थोड़ा सा इंटेंस है, थोड़ा सा गैम्बलिंग का भी टच दिया हुआ है उस ANIME को, आपको देखने में बहुत ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। और सबसे ज़्यादा अच्छी बात, ये ANIME तो है स्पोर्ट्स, लेकिन इसका जो जॉनरा है वो थोड़ा बहुत साइकोलॉजिकल जॉनरा में भी आता है। इसका मेरा सेकंड रिकमेंडेशन है एस ऑफ डायमंड्स। यह ANIME शो 2013 में आया था। इसके 125 से भी ज़्यादा एपिसोड है। इस ANIME शो का जो MANGA है उस MANGA ने 2008 और 2010 में बेस्ट शोनन MANGA का अवार्ड भी जीता है। हमारा सिक्स स्पोर्ट है रग्बी फुटबॉल। हाँ, ये वही है जो आपने नमस्ते लंदन में अक्षय कुमार को खेलते हुए देखा था। इस स्पोर्ट के ऊपर मैं आपको ANIME रिकमेंड करना चाहता हूँ आई शील्ड 21। ये ANIME 2005 में आया था। इसके 145 से भी ज़्यादा एपिसोड है। इस ANIME की खास बात बोलते तो इसका बेस्ट आर्ट वर्क और बेस्ट स्टोरी लाइन। इसके कैरेक्टर इतने अच्छे कि आपको लगेगा काश यार ऐसा कोई बंदा मेरे लाइफ में क्यों नहीं है। इस ANIME में आपको थोड़ा सा कॉमेडी का तड़का भी देखने को मिल जाएगा। तो हमारा 7 नंबर का स्पोर्ट है टीटी या फिर पिंग पोंग। जापानीज में टेनिस को पिंग पोंग कहा जाता है। एक्चुअली मैंने टेबल टेनिस के ऊपर सिर्फ आज तक यही एक ANIME देखा है, तो मैं आपको यही एक रिकमेंड कर सकता हूँ। जो नहीं देखा उसके बारे में रिकमेंड करने से कोई फायदा नहीं है। यह ANIME शो 2014 में आया था और बहुत छोटा ANIME शो है। इसके सिर्फ 11 एपिसोड है। इसका एनिमेशन मुझे बहुत ज़्यादा घटिया लगा, ऐसा लगा किसी बच्चे ने अपनी स्केच बुक से निकाल के एनिमेशन बनाया है। लेकिन फिर भी स्टोरी बहुत अच्छी है, थोड़ा इंटेंस होता है, आपको देखने में बहुत अच्छा लगेगा। तो गाइस, अगर आप ANIME देखना शुरू करना चाहते हैं तो Best anime for beginners की एक लिस्ट मैंने बनाई हुई है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, तो बिल्कुल जाके उसको चेकआउट कर लीजिएगा। तो हमारा 8 नंबर का स्पोर्ट है बैडमिंटन। तो इस स्पोर्ट का मैं आपको ANIME रिकमेंड करना चाहता हूँ जिसका नाम है हानेबाडो। यह ANIME 2018 में आया था और ये स्पेशली गर्ल्स के लिए ANIME है, क्योंकि इसके मेन प्रोटागोनिस्ट या फिर सारे प्लेयर जो है वो सिर्फ लेडीज होते हैं। डिप्रेशन से कैसे दूर हुआ जाए या फिर अपने आप को साबित करने की जो कहानी है वो आपको ये एनिमेशन में देखने को मिल जाएंगी। तो एक बार बिल्कुल जाके चेकआउट कर लीजिए हानेबाडो। ये ANIME ज़्यादा बड़ा नहीं है, सिर्फ 13 एपिसोड है इसके, तो आपको एक दिन में भी देख के ख़त्म कर सकते हो। तो हमारा 9th number का स्पोर्ट है टेनिस। टेनिस से रिगार्डिंग मैं आपको ANIME शो रिकमेंड करना चाहूँगा, वो है the Prince of tennis. यह ANIME शो 2001 में आया था। इस ANIME शो के ऊपर आज तक 3 एनिमेटेड मूवीज भी आ चुकी है और इसके 175 से ज़्यादा आपको एपिसोड भी देखने को मिल जाएंगे। ये कहानी बेस्ट है रेओमा के ऊपर, जो हमारा मेन प्रोटागोनिस्ट भी है। इसका सपना होता है national middle school tennis championship जीतने का। तो ये कैसे नए फ्रेंड्स बनाता है, कैसे नए नए स्किल्स सीखता है, कैसे नई नई टेक्निक सीखता है या फिर कैसे नई नई खुद की अपनी टेक्निक बनाता है इसके ऊपर। तो आपने एक बार जाके चेकआउट करना चाहिए टेनिस के ऊपर ये show the Prince of tennis.
तो हमारा 10th sport है बास्केटबॉल। ये स्पोर्ट की कैटेगरी में आपको मैं दो ANIME रिकमेंड करना चाहता हूँ। फर्स्ट है स्लैम डंक और सेकंड है कुरोकोस बास्केटबॉल। तो सबसे पहले बात करते हैं स्लैम डंक के बारे में। यह एनिमेटेड शो बहुत ज़्यादा पुराना है जो 1993 में आया था। 100 से भी ज़्यादा इसके आपको एपिसोड देखने को मिल जाएंगे। 5 एनिमेटेड मूवीज़ बन चुकी है इसके ऊपर आज तक। स्लैम डंक ANIME की जो MANGA है उसने 14th शोगाकुकान MANGA अवार्ड जीता है बेस्ट शोनन कैटेगरी के लिस्ट में। तो अवार्ड विनिंग है तो आपको एक बार तो जाके चेकआउट कर ही लेना चाहिए। बास्केटबॉल के ऊपर मेरा अगला रिकमेंडेशन है कुरोकोस बास्केटबॉल। ये मेरा बास्केटबॉल का आज तक का सबसे ज़्यादा फेवरेट ANIME शो है। ये शो 2012 में आया था। इसके टोटल 3 सीजन है और 75 से भी ज़्यादा इसके एपिसोड आपको देखने को मिल जाएंगे। इस ANIME के 4 से भी ज़्यादा एनिमेटेड मूवीज भी आपको देखने को मिल जाएंगी। बास्केटबॉल का मेरा सबसे फेवरेट ANIME, प्लीज़ एक बार जाके चेकआउट कर लो, आपको देखने में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। Characters, concept, animation, background music, सब कुछ इसका बहुत ज़्यादा धांसू है। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारा सब्सक्राइबर काउंट डिसाइड करेगा कि कितने ज़्यादा ANIME फैंस हमारे देश में हैं। तो चलो लिस्ट कंटिन्यू करते हैं। हमारा 11th sport है फुटबॉल। अब फुटबॉल के ऊपर बहुत सारे ANIME बने हैं। मैंने खुद कम से कम 7 से 8 अलग अलग ANIME देखे हैं फुटबॉल के ऊपर। तो इसमें से मैं सिर्फ 2 ANIME आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ। पहला है इनाजुमा 11 और दूसरा है डेज। तो सबसे पहले बात करते हैं इनाजुमा 11 के बारे में। अगर आपने कभी शाओलिन सॉकर मूवी देखी है तो आपको ये ANIME बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। ये ANIME 2008 में आया था, जिसके 6 सीजन है और 125 से ज़्यादा इसके आपको एपिसोड देखने को मिल जाएंगे। ये ANIME छोटे लड़के भी देख सकते हैं क्योंकि स्कूल लाइफ के ऊपर ही बेस्ड है, तो उनको भी देखने में कोई दिक्कत नहीं होगी। मेरा सेकंड रिकमेंडेशन है डेज। ये ANIME 2016 में आया था। इसके 25 से भी ज़्यादा एपिसोड आपको देखने को मिल जाएंगे। इस ANIME के MANGA ने 14th Kodansha MANGA award भी जीता है। तो अब सोच लो, अवार्ड विनिंग MANGA है तो इसका ANIME भी बहुत अच्छा ही होगा। ये एनिमेशन एकदम टॉप क्लास है, Background music भी बहुत अच्छी है, कंसेप्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है और हल्का बहुत रोमांटिक टच जो दिया गया है और कॉमेडी से भरपूर ये ANIME आपको देखने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगेगा। हमारी स्पोर्ट लिस्ट का लास्ट स्पोर्ट है वॉलीबॉल। और वॉलीबॉल से रिगार्डिंग मैं आपको ANIME शो रिकमेंड करना चाहता हूँ Haikyu. Haikyu मेरा स्पेशल फेवरेट भी है। ये ANIME शो 2012 में आया था, उसके 90 से भी ज़्यादा आपको एपिसोड देखने को मिल जाएंगे। इसके ऊपर 4 एनिमेटेड मूवीज भी बन चुकी है। Haikyu के ऊपर अभी तो ज़्यादा नहीं बोलूँगा, उसके ऊपर मैं स्पेशली एक वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें मैं पूरा का पूरा Haikyu का फुल डिटेल रिव्यू कवर करने वाला हूँ, तो उसके लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। स्पेशल रिकमेंडेशन भी है, अगर आपको स्केट बोर्डिंग करना पसंद है या फिर स्केट बोर्डिंग करते हुए देखना अच्छा लगता है तो उसके ऊपर भी एक ANIME है जो मैं आपको स्पेशली रिकमेंड करना चाहता हूँ। ANIME शो का नाम है SK8।
The infinity. ये ANIME लेटेस्ट है, अभी 2021 में आया था और इस सिर्फ 12 एपिसोड है। अगला स्पोर्ट है कार रेसिंग। अगर आपको कार रेसिंग देखना अच्छा लगता है या फिर करना अच्छा लगता है तो उसके ऊपर भी एक ANIME है जो आप देख सकते हैं। यह ANIME शो का नाम है इनिशियल डी। बहुत पुराना ANIME 1998 में आया था। इसके टोटल 90 से भी ज्यादा एपिसोड आपको देखने को मिल जाएंगे। इनाजुमा 11 और डेज के अलावा भी ऐसे दो और ANIME है जो आप देख सकते हैं अगर आप डाई हार्ड फुटबॉल के फैन है तो। पहला है कैप्टन सुबासा। यह ANIME 2001 में आया था, जिसके 52 से भी ज्यादा एपिसोड आपको देखने को मिल जाएंगे। और सेकंड ANIME है विसल। यह ANIME शो 2002 में आया था, जिसके टोटल 39 एपिसोड आपको देखने को मिल जाए। तो फुटबॉल लवर्स आपके लिए दो और रिकमेंडेशन दे दिया हूँ, जाके चेकआउट कर लो। तो दोस्तों कैसे लगी आपको हमारी लिस्ट? अगर आपने पहले इनमें से कुछ ANIME देखे हैं या फिर आप पहले जाके कौन सा ANIME देखना चाहते हो हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर बिल्कुल कीजिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आरिगातो गोजाइमास। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।